आज मैं आपके लिए आलो मठर की सब्ची लें, इसे आज मैं प्रिस्ट कुकर्में बनाओंगी जिसे आपका बहुत सारा वंपी बच जाएगा, आए मेरे साथ मेरे किछन बे, मैं बनाने जा रहे हूं आलो मठर की सब्ची है, इसको बनाने के लिए सबसे पहले पैन में तेल गर्म कर लेंगे जब तेल अची तरह से गर्म हो जाए मैं डाल रही हूँ जीरा ग्रीन चिली और प्याज प्याज को हम अची तरह से भून लेंगे प्याज में तब तक भूनेंगे जब तक कि यह गोलन ब्राउन ना हो जाए अब इसमें मैं डाल रही हूँ पोटेटो जिसे कि हम स्मॉल साइज में कट कर लिये हैं साथी साथ नमक और हल्दी इसे मैं करेब दो से तेन मिनट यूही बूनूंगी और उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ अद्रक लसन का पेस्ट इसे में तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका कच्छा पन दूर ना हो जाए अब इसमें मैं सुखे मसाले डालूंगी जो कि है क्यूमेंट पाउडर कोरियंडर पाउडर और रेच चिली पाउडर इन सभी को अच्छी तरह से भून लेंगे अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक बरा टमाटर जिसे कि छोटी चुटी पिजस में मैं काट ली हूँ और इसे मैं तब तक भूनूंगी जब तक कि टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए अब मैं इसमें डाल रही हूँ ग्रीन पीज इसे भी एक से डेल मिनट के लिए भूनेंगे और और इसमें मैं हाफ़कश्ण पानी डल रही हूँ पानी पानी दालने के बाद गराइप मसाला डले जाए हुआ हम में ऐसे पहले मिला लेता हूं और धब कर कर ढकन बनकर देंगे इस वक्त और दो सीटी माッट होने तक इसे पकाएंगे लिए और हमारा अलूमठर तयार हो गया है इसे मैं गानिस कर रहे हूं तन्या पती के साथ और बस हमारा अलूमठर तयार हो गया है यूं ही हमारे वीडियोज देखते रहें, बनाते रहें, खाते रहें और स्वस्त रहें, बुकर जॉइन की पूरी टीम की तरफ से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद.